भारत और डेनमार्क के बीच विभिन्न क्षेत्रों में नौ समझौतों पर हुए हस्ताक्षर। प्रधानमंत्री ने समावेशी और सांस्कृतिक विविधता को भारतीय समुदाय की शक्ति बताया। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय आज छत्तीसगढ़ प्रवास पर पहुँचे। बीजापुर में अनेक कार्यक्रमों में होंगे शामिल। भेंट मुलाकात अभियान के पहले पड़ाव में मुख्यमंत्री पहुँचे सरगुजा। सभी नब्बे विधानसभा क्षेत्रों का करेंगे दौरा। और दुर्ग स्थित स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स और मशीन लर्निंग जैसी नई तकनीकों का हुआ अपग्रेडेशन। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ मोनिका शर्मा और आइए अब देखते हैं समाचार विस्तार से। भारत और डेनमार्क के बीच विभिन्न क्षेत्रों में नौ समझौतों पर हस्ताक्षर हुए हैं। इनमें भारत में उत्कृष्टता केंद्र और स्मार्ट प्रयोगशालाओं सहित सुरक्षित और स्वच्छ जल के बारे में सहयोग का समझौता शामिल है। डेनमार्क यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और डेनमार्क के प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन ने कोपेनहेगन के बेला सेंटर में भारतीय समुदाय से मुलाकात की और उन्हें संबोधित किया। डेनमार्क में भारतीय समुदाय के विद्यार्थियों, शोधार्थियों, पेशेवर और व्यापारी वर्ग के एक हजार से ज्यादा लोगों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया और उत्साह के साथ श्री मोदी का स्वागत किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संबोधन में कहा कि समावेशी और सांस्कृतिक विविधता भारतीय समुदाय की शक्ति है, जो हमें प्रत्येक क्षण जिंदा दिली का एहसास दिलाती है।
और साथियों, वसुधैव कुटुंबकम यानी वन वर्ल्ड, पूरा विश्व एक परिवार। हमारा यह कंसेप्ट व्यापार कारोबार की अवधारणा से भी बहुत विस्तृत है, बहुत व्यापक है, बहुत गहरा है, हिमालय से भी ऊँचा है। हमारी वन वर्ल्ड की अवधारणा अपनत्व पर, बंधुत्व पर, संवेदनशीलता पर, सम्मान पर टिकी है। इक्कीसवीं सदी का भारत भी नए ग्लोबल ऑर्डर के लिए इसी विजन को लेकर आगे बढ़ रहा है।
कोपेनहेगन में दोनों नेताओं के बीच शिष्टमंडल स्तर की वार्ता के बाद संयुक्त बयान जारी किया गया। बयान में कहा गया कि दोनों प्रधानमंत्रियों ने पिछले वर्ष अक्टूबर में प्रधानमंत्री फ्रेडरिक्सन की भारत यात्रा के बाद विभिन्न क्षेत्रों में प्रगति पर संतोष व्यक्त किया। बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और डेनमार्क की प्रधानमंत्री फ्रेडरिक्सन भारत डेनमार्क व्यापार मंच की बैठक में भी शामिल हुए। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय आज छत्तीसगढ़ प्रवास पर आए हुए हैं। आज सुबह राजधानी रायपुर पहुँचने के बाद श्री राय सेना के हेलीकॉप्टर से बीजापुर के लिए रवाना हुए। इस दौरे में उनके साथ पूर्व मंत्री महेश गागड़ा भी हैं। श्री राय आज बीजापुर में जनप्रतिनिधियों और अधिकारियों के साथ बैठक कर जमीनी स्तर पर सरकारी योजनाओं के क्रियान्वयन की समीक्षा करेंगे। इसके बाद उनका मीडिया से भी चर्चा का कार्यक्रम है। श्री राय बीजापुर प्रवास के दौरान केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ के अधिकारियों के साथ बैठक कर सुरक्षा व्यवस्था के संबंध में चर्चा करेंगे। साथ ही वे सीआरपीएफ जवानों के साथ रात्रि भोजन में भी शामिल होंगे। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री कल सुबह बीजापुर से रायपुर आएँगे। इसके बाद नई दिल्ली के लिए रवाना हो जाएँगे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल आज से प्रदेश के सभी विधानसभा क्षेत्रों का दौरा करने निकले हैं। भेंट मुलाकात अभियान के तहत मुख्यमंत्री सभी 90 विधानसभा क्षेत्रों में पहुंचकर शासन की जन कल्याणकारी योजनाओं के क्रियान्वयन का जमीनी स्तर पर अवलोकन करेंगे। मुख्यमंत्री का ये दौरा आज सरगुजा संभाग के बलरामपुर जिले से शुरू हुआ है। मुख्यमंत्री आज कुसमी, शंकरगढ़ और बारिया गाँव में आम लोगों, जनप्रतिनिधियों, सामाजिक संगठनों से चर्चा करेंगे। वे दौरे में गाँव, तहसील कार्यालयों, पुलिस थानों, जनपद कार्यालयों, स्कूलों, आंगनबाड़ियों और स्वास्थ्य केंद्रों के कामकाज और सड़क, पानी और बिजली जैसी मूलभूत अधोसंरचनाओं की उपलब्धता का जायजा लेंगे। इसके बाद वे राजपुर में रात्रि विश्राम करेंगे। भेंट मुलाकात अभियान में रवाना होने से पहले रायपुर के पुलिस लाइन हेलीपैड में मीडिया से चर्चा करते हुए श्री बघेल ने कहा कि कोरोना संकट की वजह से वे एक लंबे अरसे से लोगों के बीच नहीं जा पाए थे। यही वजह है कि वे इस अभियान में दौरे पर निकल रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि आम जनता और जनप्रतिनिधियों के बारे में जानकारी लेने के साथ ही इसमें और क्या सुधार हो सकता है, इस पर भी वे सुझाव लेंगे।
दो दिन पहले से सबको पता है कि कहाँ कहाँ जाना है, वो कार्यक्रम है। मैं जाऊँगा, वहाँ विभिन्न शासकीय कार्यालय में भी जाऊँगा, आम जनता से भी मेरी मुलाकात होगी, गाँव में या नगर में भ्रमण भी कर लेंगे, उनके साथ बैठ के शासकीय योजनाओं के बारे में जानकारी, सुख दुख की चर्चा, साथ ही जनप्रतिनिधियों से भी, जो स्थानीय जनप्रतिनिधि हैं विधानसभा के, उन सबसे विधायक और प्रभारी मंत्री तो रहेंगे साथ में, लेकिन वहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं पंचायती राज के, नगरीय निकाय के, उनसे भी मुलाकात होगी। और फिर जहाँ जिला मुख्यालय में जहाँ रात विश्राम होगी, वहाँ पार्टी के कार्यकर्ता, पदाधिकारी से भी ब्लॉक लेवल, जिला स्तर के सब उनसे भी भेंट मुलाकात होगी।
सरगुजा संभाग के बाद वे बस्तर संभाग के विधानसभा क्षेत्रों का दौरा करेंगे। मुख्यमंत्री हर दिन प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र के किन्हीं तीन गांवों में जाएँगे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स और मशीन लर्निंग जैसी नई समय की तकनीकों में छात्रों का अपग्रेडेशन स्वागत योग्य है। दुनिया तेजी से बदल रही है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आदि के माध्यम से तकनीकी विकास अनेक क्षेत्रों में हो रहा है। इन विधाओं में बड़े पैमाने पर तकनीकी विशेषज्ञों की जरूरत है। ऐसे में स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय द्वारा इन विधाओं में छात्रों को अपग्रेड करने की कोशिश स्वागत योग्य है। यूएवी जैसे प्रयोग जो यूनिवर्सिटी कर रही है, उससे प्रदेश को काफी लाभ होगा। ये बात मुख्यमंत्री ने भिलाई के स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय में आयोजित लोकार्पण और शिलान्यास समारोह को संबोधित करते हुए कही। श्री बघेल ने कहा कि न्यूक्लियस टेक कंपनी के माध्यम से अगले पांच सालों में एक हजार लोगों को इंजीनियरिंग के क्षेत्र में रोजगार मिल सकेगा। इसके अलावा 50 लाख रुपए की लागत से बने लैब के माध्यम से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स और मशीन लर्निंग जैसी विधाओं में लोगों को प्रशिक्षण भी दिया जाएगा।
आज महत्वपूर्ण ये हुआ कि जो अमेरिकी जो बहुराष्ट्रीय कंपनी है उसके बीच में और तकनीकी विश्वविद्यालय के बीच में एक एमओयू हुआ, जिसमें हर साल यहाँ के छात्रों को नौकरी देंगे। इस प्रकार के एमओयू हुआ है और यहाँ के जो पद भर स्वीकृत है उसकी भर्ती की अनुमति भी मैंने अनुमति प्रदान की।
कार्यक्रम में विश्वविद्यालय और एक बहुराष्ट्रीय कंपनी के बीच समझौता पत्र पर हस्ताक्षर किए गए हैं। साथ ही मुख्यमंत्री ने 100 सीटर छात्रावास भवन निर्माण कार्य का भूमि पूजन और 12 करोड़ रुपए की लागत से बने विश्वेश्वरैया भवन का लोकार्पण भी किया। राष्ट्रव्यापी टीकाकरण अभियान के तहत अब तक एक सौ नवासी करोड़ इकतालीस लाख से ज्यादा कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि पिछले 24 घंटों में सोलह लाख तेईस हजार से ज्यादा टीके लगाए गए। इसी अवधि के दौरान देश में 2,911 लोगों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई। इस समय उन्नीस हजार एक सौ सैंतीस संक्रमितों का उपचार चल रहा है। स्वस्थ होने की दर अठानवे दशमलव सात चार प्रतिशत है। अब तक देश में कुल तिरासी करोड़ छियासी लाख कोविड परीक्षण कराए गए हैं। पिछले 24 घंटों में चार लाख उन्नीस हजार से ज्यादा परीक्षण कराए गए। इधर छत्तीसगढ़ में भी कल डेढ़ हजार से ज्यादा नमूनों की जांच की गई, जिनमें से पांच व्यक्ति कोरोना संक्रमित पाए गए। राज्य के 24 जिलों में कल कोरोना संक्रमण के किसी नए मरीज की पहचान नहीं हुई है। राज्य के 17 जिलों में इस समय कोरोना का कोई भी सक्रिय मरीज नहीं है, जबकि कुल 41 मरीजों का इलाज अस्पतालों या होम आइसोलेशन में चल रहा है।
अक्षय तृतीया का पर्व कल राज्य के सभी शहरों, कस्बों और गाँवों में हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। इस मौके पर बाजारों में रौनक देखी गई। मान्यता के अनुसार इस शुभ मुहूर्त पर लोगों ने कपड़ा मार्केट, सराफा मार्केट और इलेक्ट्रॉनिक बाजार में जमकर खरीदारी की। बिलासपुर में भी अक्षय तृतीया के मौके पर बाजारों में खूब भीड़ रही। कोरोना संक्रमण की वजह से मंदी में चल रहे कारोबार में तेजी आने से व्यापारी भी खुश नजर आए। उन्हें दो साल बाद अच्छे व्यापार की उम्मीद है।
पिछले साल तो वैसे ही लॉकडाउन था, पर इस साल लॉकडाउन खुलने से अच्छा खासा व्यापार है और सब जन खरीदारी अच्छे से कर रहे हैं। कोरोना को वैक्सीन भी सबको लग चुकी है।
जी भैया बताएँगे कैसा है व्यापार आप लोगों
व्यापार अब ठीक है। दो साल से कोरोना के कारण से व्यवसाय थोड़ा सा मद्दा था, लोग परचेसिंग के लिए कम निकल रहे थे। अब व्यवसाय ठीक है। अक्षय तृतीया के चलते, लगन उगन के चलते ग्राहकी अच्छी है। मार्केट में थोड़ा चहल पहल बढ़ी है।
वहीं खरीदारों ने कहा कि अक्षय तृतीया में किसी भी खरीदी का विशेष महत्व माना जाता है। इसी परंपरा को निभाते हुए वे भी बाजार पहुँचे हैं।
अक्षय तृतीया का क्या वो है त्योहार है?
लगभग दो वर्षों से जो कोरोना काल का पीरियड था उसमें थोड़ा सा व्यापार को इफेक्ट पड़ा था। बाकी अभी इस साल से अक्षय तृतीया या अभी ईद का भी सीज़न अच्छा ही चला अभी। आगे संभावना है कि और अच्छा काम होने की उम्मीद है।
सीजन अच्छा चालू हो रहा है। लॉकडाउन की वजह से बीच में बंद था, अभी थोड़ा ठीक चल रहा है सीजन। इस साल बहुत अच्छा चल रहा है शादी का सीजन और घड़ा सुराही भी अच्छा बिक रहा है।
वहीं राज्य में अक्षय तृतीया को अक्ति तिहार के रूप में मनाया जाता है। इस दिन छोटे बच्चे गुड्डे और गुड़ियों का ब्याह रचाते हैं। खासतौर पर ग्रामीण इलाकों में घर घर में मंडप सजाकर मिट्टी के गुड्डे गुड़ियों का विवाह धूमधाम से कराया जाता है। साथ ही कल भगवान परशुराम जयंती भी थी। बिलासपुर में सर्व ब्राह्मण समाज द्वारा प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी कलश यात्रा निकालकर भगवान परशुराम की जयंती मनाई गई। ये कलश यात्रा शहर के प्रमुख चौक चौराहों से होकर गुजरी। आज़ादी के लिए भारत का शानदार संघर्ष आधुनिक विश्व के महानतम संघर्षों में से एक है। दूरदर्शन समाचार इतिहास की धारा बदलने वालों की झलक रोजाना आपके लिए लेकर आता है। आज की इस कड़ी में हम बात कर रहे हैं क्रांतिकारी स्वतंत्रता सेनानी अतुल कृष्ण घोष के बारे में।
गया था। अतुल कृष्ण युगांतर समूह और अनुशीलन समिति से जुड़े थे। उनके महान क्रांतिकारी स्वतंत्रता सेनानी बाघा जतिन के साथ घनिष्ठ संबंध थे।
अतुल कृष्ण का जन्म 1890 में नादिया जिले में हुआ था, जो अब बांग्लादेश में है। कोलकाता के प्रेसिडेंसी कॉलेज में स्नातक के अपने अंतिम वर्ष में वो बाघा जतीन से जुड़ गए और अनुशीलन समिति में शामिल हो गए। बाघा जतीन ने हावड़ा साजिश मामले में अपनी गिरफ्तारी और रिहाई के बाद 1911 में समिति की गतिविधियों की जिम्मेदारी अतुल कृष्ण को सौंप दी और कोलकाता छोड़ दिया। अतुल कृष्ण ने एक आयोजक के रूप में क्रांतिकारियों को आश्रय दिया।
बाद में अनुशीलन समिति के कुछ सदस्यों ने अतुल कृष्ण घोष के नेतृत्व में सेवा समिति की एक नई शाखा का गठन किया। इस दौरान अतुल कृष्ण ने रास बिहारी बोस, गुरदीत सिंह और अन्य कोमागाटा मारू देशभक्त तारकनाथ दास सहित कई क्रांतिकारियों के साथ संपर्क बनाए रखा।
प्रथम विश्व युद्ध की शुरुआत में अतुल कृष्ण घोष और बाघा जतिन ने जर्मनी में हथियार हासिल करने और ब्रिटिश शासन के खिलाफ क्रांति शुरू करने की कोशिश की। हालाँकि ब्रिटिश अधिकारियों को स्थिति की जानकारी हो गई और उन्होंने बालेश्वर पर हमला कर दिया, जहाँ हथियार पहुँचाए जाने थे।
बाघा जतिन इस कार्रवाई में शहीद हो गए और अंग्रेजों ने उनके सारे हथियार जब्त कर लिए। अतुल कृष्ण को बाघा जतिन की मृत्यु से बड़ा धक्का लगा। उन्हें 1924 में गिरफ्तार कर लिया गया और दो साल बाद रिहा किया गया। 4 मई 1966 को अतुल कृष्ण का निधन हो गया। हम इस महान भारतीय को नमन करते।
और आइए देखते हैं अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर से। भारत और डेनमार्क के बीच विभिन्न क्षेत्रों में नौ समझौतों पर हुए हस्ताक्षर। प्रधानमंत्री ने समावेशी और सांस्कृतिक विविधता को भारतीय समुदाय की शक्ति बताया। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय आज छत्तीसगढ़ प्रवास पर पहुँचे। बीजापुर में अनेक कार्यक्रमों में होंगे शामिल। भेंट मुलाकात अभियान के पहले पड़ाव में मुख्यमंत्री पहुँचे सरगुजा। सभी 90 विधानसभा क्षेत्रों का करेंगे दौरा। और दुर्ग स्थित स्वामी विवेकानंद तकनीकी विश्वविद्यालय में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स और मशीन लर्निंग जैसी नई तकनीकों का हुआ अपग्रेडेशन। और इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन यहीं समाप्त हुआ। नमस्कार।